Hello student, welcome to Notebook IAS. Notebook IAS में आप सभी का स्वागत है। तो आज की क्लासेस में हम लोग जानेंगे भारत के गवर्नर जनरल और वायसराय के बारे में। ठीक है, मॉडर्न इंडिया के अंतर्गत इससे बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं कि किसके टाइम पीरियड में कौन सा कार्य हुआ, तो इसको हम लोग अच्छे से करेंगे, फैक्ट बेसिस पे देखेंगे, थोड़ी बहुत जहाँ भी ज़रूरत पड़ेगी हम लोग कॉन्सेप्ट की भी चर्चा करेंगे। ठीक है, चलिए आज की क्लासेस देखते हैं। तो भारत के गवर्नर जनरल तथा वायसराय के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि जब ब्रिटिश सत्ता जो है भारत में स्थापित होती है तो बंगाल के गवर बंगाल में जो शासक बनते हैं, बंगाल के जो ब्रिटिश अधिकारी रहते हैं उनको गवर्नर कहा जाता है। और जो आप बाद में देखेंगे कि सत्रह सौ तिहत्तर का एक्ट आता है, उसके बाद बंगाल के गवर्नर को गवर्नर जनरल बना दिया जाता है। ठीक है, तो यहीं से हम लोग इस टॉपिक को स्टार्ट करेंगे क्योंकि इसकी पृष्ठभूमि में कुछ खास चर्चा नहीं है, तो हम लोग इसको इस तरह से करेंगे कि जहाँ से हमारी क्वेश्चन हो सके, क्वेश्चन को हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा कर सके। तो ठीक है, देखते हैं आज की क्लासेस। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे आज की क्लास में गवर्नर जनरल 1773 से 1833। तो गवर्नर जनरल के बारे में हम लोग जानेंगे, जो बंगाल के गवर्नर जनरल रहते हैं, तो इसका कार्यकाल जो रहता है 1773 से 1833 तक हम लोग पढ़ेंगे। इस चलिए तो देखते हैं हम लोग कि भारत में जो सबसे पहले जब ईस्ट इंडिया कंपनी जो है भारत में आती है तो वो गवर्नर के पद के माध्यम से बंगाल में नियंत्रित स्थापित करती है। तो जैसे आप, आपको पता है कि British East India company Bharat में एक व्यापारिक कंपनी के रूप में आती है और धीरे-धीरे अधिसत्ता स्थापित करते हुए राजनीतिक हस्तक्षेप करने लगती है, फिर अपना प्रशासन प्रशासनिक जो है कार्यवाही शुद्धिकर शुद्धिकृत करती है। तो इस क्रम में आप देखेंगे कि जो क्रम वाइज कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ परिवर्तन होते रहते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि गवर्नर के रूप में भारत में आते हैं और बंगाल के पहले गवर्नर के रूप में आप रॉबर्ट क्लाइव को देखते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले कौन है गवर्नर? Robert Clive.
ठीक है, फिर देखेंगे हम लोग कि अन्य जो प्रेसिडेंसी है, मुंबई है, मद्रास है, वहाँ भी जैसे रॉबर्ट क्लाइव के जैसे ही गवर्नर रहते हैं। ठीक है, तो बंगाल के अलग गवर्नर रहते हैं क्लाइव, उसके बाद मुंबई के अलग रहते हैं, मद्रास के अलग देखने को मिलते हैं। ठीक है, फिर देखेंगे हम लोग कि हालांकि जब 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट आता है उसके बाद जो है बंगाल के गवर्नर को गवर्नर जनरल कहा जाने लगा है। ठीक है, तो 1773 का जो रेगुलेटिंग एक्ट आता है उसके बाद जो है बंगाल के गवर्नर को क्या कहा जाता है? गवर्नर जनरल। ठीक है, इसको क्या कहा जाता है? गवर्नर जनरल। ठीक है, फिर देखेंगे कि इसके अधीन जो है पहले गवर्नर जनरल के रूप में वारेन हेस्टिंग का परिचय मिलता है। तो सबसे पहला जो गवर्नर है, सबसे पहला गवर्नर क्लाइव रहते हैं, उसके बाद जो है 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट आता है और यहाँ फर्स्ट गवर्नर जनरल के रूप में वारेन हेस्टिंग का परिचय होता है। तो क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछा गया है कि फर्स्ट जो है गवर्नर जनरल कौन है, तो कौन है? वारेन हेस्टिंग्स। फिर आपसे पूछेगा कि बंगाल के गवर्नर कौन थे, तो कौन थे? रॉबर्ट क्लाइव। ठीक है, आगे हम लोग देखते हैं। अगला जो है हमारा भारत का गवर्नर जनरल कब से कब? 1833 से अंठावन। तो हम लोग देखेंगे कि जब चार्टर एक्ट जो है अठारह अठारह सौ तैंतीस का चार्टर एक्ट आता है तो उसके द्वारा क्या होता है कि बंगाल के जो गवर्नर जनरल है उनका नाम बदल करके भारत का गवर्नर जनरल कर दिया जाता है। ठीक है, और भारत के पहले गवर्नर जनरल के रूप में विलियम बेंटिक का नाम आता है। ठीक है, तो आ, आगे हम लोग जानेंगे कि किस एक्ट के तहत जो है भारत का गवर्नर जनरल, जैसे किस एक्ट के द्वारा भारत के गवर्नर जनरल को जो है, किस एक्ट के द्वारा जो है बंगाल के गवर्नर जनरल का पद या नाम बदलकर भारत के गवर्नर जनरल से संबोधित किया जा रहा है, तो ये जो है आपका 1833 का चार्टर एक्ट। तो जहाँ भी एक्ट वगैरह रहता है तो क्वेश्चंस अच्छे से पूछे जाते हैं, तो आप लोग याद रखिएगा कि 1833 एक्ट की चार्टर एक्ट के द्वारा भारत जो बंगाल के गवर्नर रहते हैं उनको भारत का गवर्नर जनरल का पदवी जो है दिया जाता है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं हम लोग कि इस क्रम में जो बंगाल के गवर्नर जनरल से जो भारत का गवर्नर जनरल बनने की प्रक्रिया होती है उस क्रम में जो है पहले भारत के गवर्नर जनरल के रूप में कौन नामित होते हैं या कौन आते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा आपका विलियम बेंटिंक होगा, ठीक है। ये जो है क्वेश्चन यूपी RO/ARO में पूछा है। तो इस तरह से क्वेश्चन फैक्चुअल बनते हैं, ठीक है। कौन है? विलियम बेंटिक, पहले गवर्नर जनरल, भारत के पहले गवर्नर जनरल, ठीक है। आगे हम लोग देखेंगे कि ये जो पद है मुख्य रूप से जो है प्रशासनिक उद्देश्यों के लिए था और जो है ईस्ट, ईस्ट इंडिया कंपनी जो है कोर्ट ऑफ डायरेक्टर को रिप-, रिपोर्ट करती थी। मतलब जो है इस प्र-, ये जो ये पद बनता है भारत का गवर्नर जनरल, इसका काम क्या रहता है, क्या कार्य करता है ये? तो ये जो है ये पद जो है ब्रिटिश के प्रशासनिक उद्देश्यों के पूर्ति के लिए, ब्रिटिशर्स के प्रशासनिक उद्देश्यों के पूर्ति के लिए इस पद का जो है सृजन होता है। और ये जो है कंट-, जो ईस्ट इंडिया कंपनी रहती है उसके कोर्ट ऑफ जो डायरेक्टर होते हैं उनको अपनी रिपोर्ट ब्यौरा जो है देती है, ठीक है। चलिए अगला हम लोग देखेंगे वायसराय। तो जब अठारह सौ अंठावन से जो है उन्नीस सौ सैंतालीस तक हम लोग देखेंगे वायसराय के बारे में जानेंगे। तो वायसराय कब हुआ था? तो जब आप देखेंगे कि अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह होता है उसमें क्या होता है कि कंपनी के शासन को समाप्त कर दिया जाता है और सम्राज्ञी विक्टोरिया का जो है घोषणा पत्र आता है, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है, उसके बाद जो कंपनी का शासन है भारत पे उसको समाप्त करके और भारत का जो शासन है वो सीधे ब्रिटिश ताज के नियंत्रण में चला जाता है, ठीक है। तब भारत में गवर्नर जनरल के पद को समाप्त कर दिया जाता है और वायसराय के पद जो है नया पद वायसराय का सृजन होता है। तो जब हम लोग पढ़ेंगे तो कौन-कौन गवर्नर जनरल रहे हैं, कौन-कौन वायसराय रहे हैं, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। ये बस एक छोटी सी झलक है, ठीक है। फिर हम लोग देखेंगे आप भारत सरकार अधिनियम जो है अठारह सौ अंठावन को जानेंगे हम लोग। तो क्या है भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अंठावन? तो जब भारत सरकार जो है भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अंठावन पारित होता है तो गवर्नर जनरल का नाम यहाँ का भारत का वायसराय कर दिया जाता है, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से हटा करके जो भारतीय नियंत्रण है वो सीधे ब्रिटिश ताज के अंतर्गत जाता है, तो उस टाइम भारत सरकार अधिनियम जो है अठारह सौ अंठावन आता है और भारत के जो गवर्नर जनरल हैं उनका नाम बदलकर भारत का वायसराय कर दिया जाता है, ठीक है।
और भारत के पहले वायसराय के रूप में आप देखेंगे कि लॉर्ड कैनिंग का आगमन होता है। चलिए, तो इससे क्वेश्चन इस तरह से पूछ सकता है कि वायसराय जो पद है या वायसराय के रूप में कब भारत में जो है गवर्नर जनरल का पद वायसराय के रूप में किस सर, किस अधिनियम के द्वारा इंट्रोड्यूस होता है। और ये क्वेश्चन पूछा भी गया है, स्टेटमेंट फॉर्म में भी पूछा गया है और वैसे भी पूछा गया है। तो जहाँ भी एक्ट, अधिनियम ये सब रहे तो आप लोग अच्छे से चीज़ों को कीजिएगा, ठीक है। तो ये जो है भारत सरकार अधिनियम अठारह के द्वारा जो है भारत के गवर्नर जनरल के पद का नाम को बदल करके वायसराय कर दिया जाता है और संतावन के विद्रोह के बाद ब्रिटिश ताज के नियंत्रण में सीधे भारतीय शासन की बागडोर जो है चली जाती है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे, तो हम लोग स्टार्ट करेंगे वारेन हेस्टिंग जी से, ठीक है। यहाँ से स्टार्ट करेंगे और देखेंगे हम लोग आज की क्लास, ठीक है। तो वारेन हेस्टिंग जो है ये देखिए आप लोग, ये है वारेन हेस्टिंग। एक्चुअली पिक्चर क्या होता है कि चीज़ें रिकॉल करने में आसानी होती है। तो देखिए आप लोग, तो हम लोग ऐसे पढ़ेंगे कि जो भी गवर्नर जनरल, वायसराय जो भी रहे हैं गवर्नर, उनके बारे में चीज़ों को फैक्चुअल पढ़ेंगे ताकि एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से ध्यान में रहे। तो हम लोग देखेंगे वारेन हेस्टिंग को। इनका जो कार्यकाल रहा था वो सत्रह सौ तिहत्तर से पचासी रहा था, ठीक है। कब से कब? सत्रह सौ तिहत्तर से पचासी रहा था। तो इनके समय क्या क्या हुआ? इनके समय जो है रेगुलेटिंग एक्ट आता है सत्रह सौ तिहत्तर, क्या आता है? रेगुलेटिंग एक्ट आता है। फिर पिट्स इंडिया एक्ट आता है सत्रह सौ चौरासी का। सत्रह सौ चौहत्तर का रोहिला युद्ध होता है। फिर पचहत्तर से बरासी तक मराठा युद्ध होता है। प्रथम जो आंग्ल मराठा युद्ध है वारेन हेस्टिंग के कार्यकाल में होता है। फिर आप देखिएगा कि सत्रह सौ बिरासी में जो है सलवई का संधि होता है। फिर सत्रह सौ अस्सी से चौरासी मैसूर का युद्ध होता है, ठीक है। वारेन हेस्टिंग के बारे में इतना तथ्य आप लोग देख लीजिएगा अच्छे से। नेक्स्ट हम लोग देखने वाले हैं लॉर्ड कॉर्नवालिस। कौन? लॉर्ड कॉर्नवालिस के बारे में हम लोग जानने वाले हैं।
तो चलिए देखते हैं लॉर्ड कॉर्नवालिस, ये रहे आपके लॉर्ड कॉर्नवालिस। देखिए इनको इनको देख के याद कीजिए क्या क्या है, इनके कार्यकाल में क्या क्या भारत में घटनाएँ हुई। तो देखिए जानते हैं हम लोग, इनका जो कार्यकाल रहा था वो सत्रह सौ छियासी से तिरानवे का रहा था, ठीक है। सत्रह सौ छियासी से तिरानवे भू राजस्व पद्धति में सुधार के लिए जाने जाती हैं। तो चलिए इनका जानते हैं कौन कौन सा क्या क्या हुआ भारत में इनके समय में। तो इनके समय में तीसरा मैसूर युद्ध होता है सत्रह सौ नब्बे बानबे में। किसके किसके बीच होता है? कर्नवालिस और टीपू सुल्तान के बीच में होता है। मैसूर युद्ध जो है टीपू सुल्तान और कर्नवालिस के बीच में होता है और इस युद्ध को जो है श्रीरंगपट्टन की संधि के द्वारा खत्म किया जाता है, ठीक है। इन्होंने कर्नवालिस कोड लाया था सत्रह सौ तिरानवे में और बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त सत्रह सौ तिरानवे में। तो जब हम लोग लॉर्ड कर्नवालिस को पढ़ेंगे तो लगे हाथ यहाँ पे हम लोग ये भी जान लेंगे कि इन, इनके समय में तीसरा जो है मैसूर युद्ध हुआ था। किसके किसके बीच? मैसूर के मैसूर रियासत के जो हैं टीपू सुल्तान उनके बीच और किसके बीच? कर्नवालिस के बीच, ठीक है। फिर कर्नवालिस का अस्थायी बंदोबस्त जो सत्रह सौ तिरानवे का है वो हम लोग जाने हैं। फिर देखेंगे कर्नवालिस कोड लागू किए हैं सत्रह सौ तिरानवे में और जो है मैसूर की जो संधि होती है तीसरे युद्ध में जो है मैसूर तीसरे जो मैसूर युद्ध होता है उसमें टीपू सुल्तान और जो है कर्नवालिस इनके बीच क्या है श्रीरंगपट्टम की संधि होती है। तो जब आप किसी भी जैसे युद्ध को पढ़िएगा तो उसको पढ़ने से डेट तो याद कर, मतलब डेट को ध्यान में रखना चाहिए, लेकिन किस पॉइंट पे एंड होता है, क्या उसका आउटकम आता है, इस चीज़ को ज़रूर ध्यान में रखिएगा क्योंकि ये क्वेश्चंस बनते हैं। जैसे आप देखेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस तो वहाँ पे दिखेगा आपको बहुत सारे पीसीएस और वनडे एग्जाम में, इनफैक्ट आईएएस 2015 में भी ये श्रीरंगपट्टम की संधि के बारे में पूछा है और कार्यकाल भी पूछा है, जब किसके किसके बीच भी हुआ है। तो हम लोग चीज़ों को ऐसे कनेक्ट करते हुए पढ़ते चलेंगे, ठीक है। कर्नवालिस के बारे में तीन चार फैक्ट जो था हम लोग जान लिए, आगे चले, ठीक है। तो आगे हम लोग पढ़ने वाले हैं वेलेजली, ठीक है। किसके बारे में? वेलेजली। तो लॉर्ड वेलेजली जो है इनका जो कार्यकाल रहता है सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ पाँच तक का रहता है। कब का रहता है? सत्रह सौ अंठानवे से नाइन्टी एट से सेवेंटी नाइनटीन एट से जो है अठारह सौ पाँच तक का रहता है।
ये हैं देखिए वेलेजली, आप देख पा रहे होंगे ये हैं वेलेजली। तो इनके द्वारा इनके कार्यकाल में क्या-क्या हुआ, इंपॉर्टेंट चीज़ें हम लोग जानेंगे कि इनके शासनकाल में भारत में क्या-क्या हुआ। तो इनका जो है सहायक संधि सत्रह सौ अंठानवे का सहायक संधि आप लोग जानते होंगे, वेलेजली का फेमस कार्य में से एक आता है सत्रह सौ अंठानवे की सहायक संधि, जिसके द्वारा ये साम्राज्य विस्तारीकरण की नीति अपनाते हैं और देसी रियासतों को अपने में मिलाना स्टार्ट करते हैं, जिसके अंतर्गत आप देखिएगा झांसी, नागपुर, सतारा सारे रियासतों को मिलाते हैं। तो ये जो है पहला जो है सहायक संधि, इनके कार्यकाल का सत्रह सौ अंठानवे में आते हैं, सबसे पहले सहायक संधि का परिचय देते हैं भारतीय रियासतों को। फिर चौथा जो है आंग्ल मैसूर युद्ध, तीसरा आंग्ल मैसूर युद्ध कर्नवालिस और ये आपको टीपू सुल्तान के बीच मिलेगा। चौथा भी मैसूर युद्ध जो है सत्रह सौ निन्यानवे का होता है, इसमें भी टिप ये वेलेजली और टीपू सुल्तान रहते हैं, जिसमें आप देखेंगे कि टीपू सुल्तान इस युद्ध के उपरांत मृत्यु का प्राप्त करते हैं। और युद्ध भूमि में, भारतीय इतिहास में युद्ध भूमि में टीपू सुल्तान आधुनिक भारत का एकमात्र योद्धा थे जो युद्ध भूमि में वीरगति को प्राप्त हुए हैं। ठीक है, टीपू सुल्तान एकमात्र योद्धा जो वीरगति को युद्ध भूमि में प्राप्त हुए हैं, ये आधुनिक भारतीय इतिहास में रहे हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखेंगे, चौथा मैसूर युद्ध हुआ था सत्रह सौ निन्यानवे में टीपू और वेलेजली में। और दूसरा जो है आंग्ल मराठा युद्ध जो है 1803 से 1805 में होता है वेलेजली में। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग देखेंगे, नेक्स्ट चलिए नेक्स्ट हम लोग देखने वाले हैं लॉर्ड मिंटो। नेक्स्ट जो हम लोग लॉर्ड मिंटो को देखने वाले हैं, तो पहले आप लोग इनसे परिचित होइए, ये हैं लॉर्ड मिंटो। और चलिए जानते हैं कि इनके कार्यकाल में क्या हुआ था। तो लॉर्ड मिंटो जो है इनका शासनकाल 1807 से 1813 का है। कब से है? 1807 से 1813 का माना जाता है। इनके टाइम बहुत कुछ नहीं हुआ था, सिर्फ रंजीत सिंह सिखों के राजा थे इनमें और लॉर्ड मिंटो में अमृतसर की संधि हुई थी। तो इससे एक क्वेश्चन uppcs में पूछा है कि अमृतसर की संधि जो है किससे, किसके और किसके बीच हुई थी। तो ये है रंजीत सिंह और यह यहाँ रहे लॉर्ड मिंटो। रंजीत सिंह के बारे में एक और चीज़ आपको बता दूं जो क्वेश्चन में पूछता है। एक शब्द है मिसल, मिसल मतलब एक एक प्रकार का समूह, धार्मिक धार्मिक पंथ से रिलेटेड लोगों का, जैसे सिख धर्म का एक समूह है जिसके, जिसमें बहुत सारे मिसल आते हैं, ठीक है। तो रंजीत सिंह जो हैं सुकचरिया, एक क्वेश्चन पूछता है रंजीत सिंह के बारे में। एक तो आपसे पूछेगा कि अमृतसर की संधि कब हुई थी? 1809 में हुई थी। किसके किसके बीच? रंजीत सिंह और लॉर्ड मिंटो के बीच। क्यों हुई थी अमृतसर की संधि? आप आंग्ल सिख मतभेद या इसको झड़प की छोटी सी परछाई के रूप में आप इसको जानिए। और इसमें रंजीत सिंह के बारे में एक चीज़ और हम लोग जान लेते हैं यहीं पे कि रंजीत, एक क्वेश्चन बनेगा आपसे कि रंजीत सिंह जो है वो किस मिसल से संबंधित हैं? तो रंजीत सिंह जो है सुकचरिया मिसल से संबंधित हैं, ठीक है। बस इस फैक्ट को याद रखिएगा आप लोग, सुकचरिया मिसल। मिसल मतलब एक एक प्रकार का ग्रुप, एक समुदाय जो सिख में, धर्म में बहुत सारे मिसल प्रचलित थे, उसमें संबंधित थे रंजीत सिंह, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट की ओर हम लोग जाए, जानते हैं। लॉर्ड मिंटो को आप लोग देख लिए, हम लोग आगे आगे चल के देखेंगे लॉर्ड हेस्टिंग्स। लॉर्ड हेस्टिंग्स जो है इनके कार्यकाल कब का रहा है? तो लॉर्ड हेस्टिंग्स जो है इनके कार्यकाल 1813 से जो है 1823 तक का है, ठीक है। 1813 से 1823 का। तो क्या क्या हुआ इनके टाइम में हम लोग जान लेते हैं। तो लॉर्ड हेस्टिंग के टाइम पे जो है आप देखिएगा कि आंग्ल नेपाल का युद्ध होता है 1814 से 16। उसके बाद ब्रिटिशर्स के तरफ से हेस्टिंग्स लड़ रहे थे और उधर से नेपाल के राजा थे। फिर ये जो युद्ध है 1816 में खत्म होती है और कौन सी संधि? सुगौली की संधि। कब? 1816 में। तो आंग्ल नेपाल युद्ध में कौन सी संधि के द्वारा युद्ध की समाप्ति होती है? 1816 की सुगौली की संधि, ठीक है। अगला आंग्ल नेपाल युद्ध जो है कब होता है? 1814 से 16 के बीच। लॉर्ड हेस्टिंग के समय में जो है तीसरा मराठा युद्ध आपको देखने को मिलेगा और जिसमें मराठा जो सत्ता है अपना पूर्ण प्रभुत्व जो है खो देता है और मराठा जो परिसंघ है उसका विघटन हो जाता है और मराठा आपको ब्रिटिशर्स के अधीन आ जाता है। तो आप देखिएगा कि तीसरा जो आंग्ल मराठा युद्ध है जिसका कार्यकाल जो है अठारह सौ सत्रह से लेकर उन्नीस तक है, ठीक है, जिसमें मराठा जो परिसंघ है उसका विघटन हो जाता है। तो आपसे पूछेगा क्वेश्चन कि मराठा साम्राज्य का पतन विघटन जो है वो कब और किसके शासनकाल में हुआ था? तो लॉर्ड हेस्टिंग के शासनकाल में हुआ था। और लॉर्ड हेस्टिंग जो है भू राजस्व प्रणाली की दूस, दूसरी जो पद्धति है रैयतवाड़ी पद्धति, इसको इंट्रोड्यूस करते हैं 1820 में। ठीक है, तमिलनाडु के बारह महल से स्टार्टिंग होती है इसकी। तो देखिए लॉर्ड हेस्टिंग ये रहे आपके लॉर्ड हेस्टिंग। चलिए देख लिए हम लोग। अगला जो हम लोग जानेंगे लॉर्ड एमहर्स्ट के बारे में। तो लॉर्ड एमहर्स्ट के शासनकाल में भी बहुत कुछ इम्पोर्टेंट नहीं होता है, तो हम लोग ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे और देखेंगे कि क्या कुछ इन्होंने भारत में किया है। तो लॉर्ड एमहर्स्ट जो है 1800, इनका शासनकाल जो है 1823 से 1828 तक की मानी जाती है। इनके काल में जो है एक इम्पोर्टेंट काम दिखने को मिलता है जो फर्स्ट आंग्ल बर्मा युद्ध के रूप में परिचित है। ठीक है, लॉर्ड एमहर्स्ट के शासनकाल में पहला आंग्ल बर्मा युद्ध कब हुआ था? 1824 से 26 में। तो ये है एमहर्स्ट साहब, आप लोग लॉर्ड एमहर्स्ट को देख लीजिए, फिर हम लोग नेक्स्ट मूव करेंगे। चलिए तो नेक्स्ट के नेक्स्ट हम लोग देखेंगे, नेक्स्ट क्या है? लॉर्ड विलियम बेंटिक साहब। ठीक है, लॉर्ड विलियम बेंटिक साहब को हम लोग देखेंगे तो ये जो है 1828 से 35 तक भारत में रहते हैं। कब से कब तक इनका शासनकाल? 1800 जो है 28 से 35 तक का है। ठीक है, क्या क्या करा इन्होंने काम? तो इन इनका काम में देखिएगा आप कि सती प्रथा उन्मूलन 1829 में दिखेगा, जिसमें आप देखिएगा कि भारत के पुनर्जागरण के पिता जिन्हें कहा जाता है राजा राममोहन राय, इनके साथ मिलकर ये सती प्रथा का उन्मूलन करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट जो है हमारा 1833 का जो है चार्टर एक्ट विलियम बेंटिक के समय में आता है। और एक और है जो ठगी प्रथा का जो दमन करने का, ठगी प्रथा का दमन जो है ये लॉर्ड विलियम बेंटिक के शासनकाल में ही होता है। ठीक है, अगला जो है हम लोग लॉर्ड ऑकलैंड को देखेंगे। ये रहे आपके लॉर्ड विलियम बेंटिक साहब और ये रहे आपके ऑकलैंड साहब। तो अभी जो है हम लोग लॉर्ड ऑकलैंड को देखेंगे। इनके समय में भी बहुत कुछ हुआ नहीं था, तो एक क्वेश्चन बनता है, इनसे पूछा गया है कि पहला अफगान युद्ध किसके काल में हुआ था। चूँकि हम लोग इम्पोर्टेंट पर्सनालिटीज को पढ़ लेते हैं और जो थोड़े बहुत काम करते हैं उनको हम लोग नहीं देखते हैं, क्वेश्चन वहीं से पुटअप हो जाता है। तो ठीक है, पहला अफगान युद्ध 1838 से 42 जो चलता है किसके शासनकाल में होता है? तो लॉर्ड ऑकलैंड के। ठीक है, अगला हम लोग देखेंगे लॉर्ड हार्डिंग। ठीक है, तो लॉर्ड हार्डिंग का जो कार्यकाल है 1844 से 48 के माना जाता है। ठीक है, तो आप देखिएगा कि जो पृष्ठभूमि रंजीत सिंह के साथ तैयार होती है वहाँ आंग्ल सिख युद्ध में ये तब्दील हो जाती है बढ़ते बढ़ते, और पहला आंग्ल सिख युद्ध जो है 1845 से 46 में हार्डिंग के काल में होता है और जिसको लाहौर की संधि के द्वारा समाप्त की जाती है। पहला आंग्ल सिख युद्ध कब होता है? 1845 से 46 क्वेश्चन पूछा गया है। और लाहौर की संधि जो है कब हुआ था? 1846 में। किसके बीच? आंग्ल सिख युद्ध के बाद इसकी परिणति के रूप में देखा जाएगा ये किसके बीच? सिख और लॉर्ड हार्डिंग के बीच। लॉर्ड हार्डिंग के से एक और फैक्ट आता है जो मैं आपको आगे बताऊंगी। बमकांड जो है इन, इन्होंने क्या करा, इन्होंने जो है कन्या भ्रूण हत्या का उन्मूलन जैसे सामाजिक सुधार किया। तो ये रहे आपके हार्डिंग साहब, आपको देख लीजिए। ठीक है, अगला जो है हम लोग लॉर्ड डलहौजी के बारे में देखेंगे। तो लॉर्ड डलहौजी के टाइम पे क्या होता है, दूसरा जो है पहले हम लोग देखेंगे ये कब से कब तक रहे लॉर्ड डलहौजी। तो ये जो है 1848 से 1856 तक रहते हैं। क्या क्या होता है इनके कार्यक्रम कार्यकाल में? तो अठारह सौ अड़तालीस उनचास में दूसरा आंग्ल सिख युद्ध होता है। पहला अमृतसर की संधि के द्वारा खत्म हुआ है, अभी हम लोग देखें। फिर बर्मा पर अधिकरण अधिग्रहण जो है, बर्मा को अपने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया क्षेत्र में अधिग्रहित कर लिया जाता है अठारह सौ बावन में। और सबसे फेमस व्यपगत का सिद्धांत, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स का परिचय, जिसमें दत्तक पुत्र जिस भी राजा रियासत के राजाओं का अपना पुत्र न होता था उनको दत्तक लेने के अधिकार से वंचित कर दिया गया और साम्राज्य जो है ब्रिटिश अधिसत्ता में शामिल करने का एक ये कि भारतीय रियासत के जिनका, भारतीय राजाओं के जिनका अपना पुत्र नहीं है उन राजाओं को अपने क्षेत्र में मिलाने का, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया के क्षेत्र में मिलाने के लिए ये व्यक्तिगत का सिद्धांत का परिचय जो है लॉर्ड डलहौजी देते हैं। ठीक है, आगे चलें।
तो आप देखिएगा कि वुड डिस्पैच शिक्षा की जो रणनीति है वुड डिस्पैच, जिसके बारे में हम लोग पिछले क्लास में देखे हैं अठारह सौ चौवन में, वो डलहौजी के द्वारा ही लाया गया था, ठीक है। फिर हम लोग देखेंगे कि रेलवे का जो है विकास सबसे पहली बार लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में देखने को मिलता है, जिसके अंतर्गत हम लोग जानेंगे कि अठारह सौ तिरपन से तिरपन में जो है पहली बार मुंबई से थाने में जो है रेल कनेक्टिंग, रेल की कनेक्टिविटी बिछाई जाती है, यानी रेलवे लाइन को बिछाई जाती है। पहली बार जो है पीडब्ल्यूडी लोक निर्माण विभाग की भी स्थापना किसने की थी? लॉर्ड डलहौजी ने की थी, ठीक है। चलिए अगला हम लोग देखेंगे लॉर्ड कैनिंग, बहुत फेमस पर्सनालिटी, अठारह सौ छप्पन से बासठ का इनका शासनकाल है। तो जानेंगे कैनिंग के बारे में थोड़ी बहुत चर्चा। तो जब अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई हुई थी तो भारत में लॉर्ड कैनिंग ही थे, ठीक है। इनके टाइम ही सत्रह सौ सत्तावन का, अठारह सौ, सॉरी, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था। तो क्वेश्चन पूछा है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में, आप जब देखिएगा कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय कौन थे, का संबंध किससे है, तो ये जो है उस टाइम लॉर्ड कैनिंग है, ठीक है। इनके समय, इनके जो भारत रहते हुए अठारह सौ सत्तावन में आप देखेंगे कि कलकत्ता, मद्रास और बम्बे में तीन विश्वविद्यालयों की स्थापना होती है, ठीक है। तो क्या होती है? तीन विश्वविद्यालय की स्थापना जो है होती है। इन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी का उन्मूलन और भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अंठावन द्वारा ब्रिटिश क्राउन पर प्रत्यक्ष नियंत्रण होता है। मतलब कहने का ये मतलब है कि अठारह सौ सत्तावन के जब विद्रोह होते हैं उसके बाद ईस्ट इंडिया कंपनी को हटा करके यहाँ भारतीय जो रियासत का भारतीय जो सत्ता है वो जो है ब्रिटिश ताज के हाथ में चला जाता है। किसके शासनकाल में? कैनिंग के टाइम में। और अठारह सौ इकसठ का भारतीय परिषद अधिनियम इन्हीं के टाइम पे आया था, ठीक है। तो इतना हम लोग देखें, अब हम लोग आगे देखेंगे। अब हम लोग देखेंगे जॉन लॉरेंस। अब हम लोग देखेंगे जॉन लॉरेंस साहब को, ये कब कब है टाइम पीरियड इनका? अठारह सौ चौंसठ से अठारह सौ उनहत्तर। क्या क्या हुआ इंपॉर्टेंट चीज, तो इनके टाइम में भूटान युद्ध होता है, कब? अठारह सौ पैंसठ में, ठीक है। उसके बाद क्या है, हाई कोर्ट की स्थापना होती है।
तीनों जगह कोलकाता, बॉम्बे और मद्रास में हाई कोर्ट की स्थापना होती है। कब? अठारह सौ पैंसठ में, ठीक है। इनसे रिलेटेड दो ही पॉइंट इंपॉर्टेंट है। पहले पूछा गया है कि कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास हाई कोर्ट की स्थापना अठारह सौ पैंसठ में किसके टाइम पीरियड में हुआ है? तो किसमें हुआ है? जॉन लॉरेंस के टाइम में, ठीक है। कर लीजिएगा आप लोग। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे कि लॉर्ड लिटन, लिटन का कार्यकाल जो है इनका, आप इनके कार्यकाल का इम्पोर्टेंट घटना जो है वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आता है। तो इनका टाइम पीरियड छिहत्तर से अठारह सौ छिहत्तर से जो है अठारह सौ अस्सी का है। सबसे पहले वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आता है, फिर शस्त्र अधिनियम जिसमें शस्त्र रखने के लिए कुछ नियम शर्तें लागू होती है। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट पे रातों रात जो है वैसे प्रेस जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया विरोधी अखबार छापते थे उन पर रातों रात अंकुश लगाया गया। और आप देखेंगे कि अमृत बाजार नामक पुस्तिका रहती है जिसपे ये वर्नाकुलर जो है प्रेस एक्ट थोप कर रातों रात बंद किया जाता है, जिससे दूसरे ही रात वो अपना नाम बदल कर फिर से खबर छापता है। फिर इस यहीं के टाइम में आप देखिएगा आंग्ल अफगान युद्ध जो है अठहत्तर से अस्सी में होता है। और इन्हीं के टाइम पे आप देखिएगा कि रानी जो विक्टोरिया हैं उनको भारत की सम्राज्ञी के उपाधि उपाधि से जो है विभूषित किया जाता है। उनको जो है कैसरे हिंद या भारत की सम्राज्ञी जो है उपाधि दी जाती है। तो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के बारे में पूछा है क्वेश्चन कि किसके काल शासन किसके कार्यकाल में आया है, तो लॉर्ड लिटन के टाइम में आया है। और ये भी पूछा है क्वेश्चन, बहुत बार पूछा है कि कैसरे हिंद या भारत की सम्राज्ञी का उपाधि कब या किस किसके टाइम पीरियड में मिला है, लॉर्ड लिटन के टाइम में, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे लॉर्ड रिपन के बारे में। इनका कार्यकाल कब रहा है, तो इनका कार्यकाल जो है 1880 से चौरासी के बीच माना जाता है, ठीक है। लॉर्ड लिटन का कार्यकाल कब है, 1880 से चौरासी के बीच माना जाता है, ठीक है। ये रहे आपके लिटन साहब, देखिए आप लोग इनको देखकर मेमोराइज कीजिए, तो ठीक है। इनके टाइम में क्या होता है, जो लॉर्ड लिटन के समय वर्नाकुलर प्रेस एक्ट जो था वो लाया गया था, चार सालों बाद इसका इस इस एक्ट को हटा दिया जाता है। फिर इन्हीं के टाइम पहला कारखाना अधिनियम अठारह सौ इक्यासी आता है और स्थानीय स्वशासन पर पहली बार सरकार बनाने का संकल्प जो है अठारह में रिपन के काल में ही आता है। यहाँ पे इल्बर्ट बिल विवाद भी होता है अठारह सौ तिरासी चौरासी में, और शिक्षा पर हंटर आयोग का गठन इन्हीं के टाइमलाइन के दौरान होता है। कब? अठारह सौ में, ठीक है? कब? अठारह सौ में। नेक्स्ट जो है हम लोग डफरिन साहब को देखेंगे तो कब रहे थे? ये रहे आपके लॉर्ड डफरिन, ठीक है? कब? अठारह सौ चौरासी से अठासी में। कब है इनका शासनकाल? अठारह सौ चौरासी से अठारह सौ अठासी का माना जाता है। क्या क्या हुआ इंपॉर्टेंट घटना इनके टाइम में? तो इनके टाइम में जो है पहला जो होता है तीसरा बर्मा आंग्ल बर्मा युद्ध होता है पचासी छियासी में, और इम्पोर्टेंट सबसे कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी अठारह सौ पचासी के सबसे इम्पोर्टेंट घटना डफरिन के कार्यकाल में जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना होती है। तो क्वेश्चन यहाँ से पूछा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के टाइम कौन थे? तो लॉर्ड डफरिन। कब हुआ था? अठारह सौ पचासी में। ये रहे आपके डफरिन साहब, देख लीजिए इनको। नेक्स्ट है लॉर्ड लैंसडाउन। इनके समय क्या क्या होता है चीज़ें हम लोग जानेंगे। तो इनका जो है टाइम पीरियड अठारह सौ अट्ठासी से अठारह सौ चौरानबे है, ठीक है? क्या है? अठारह सौ अट्ठासी से चौरानबे है। क्या क्या किया इन्होंने? इनके टाइमलाइन में आप देखिएगा कि कारखाना अधिनियम अठारह सौ इक्यानबे आता है, ठीक है? फिर आप देखिएगा कि भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे आता है। फिर डुरंड आयोग की स्थापना होती है कब? अठारह सौ तिरानवे में। चलिए आज के लिए क्वेश्चन डुरंड लाइन के बारे में आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि क्या है डुरंड लाइन, ठीक है? ने अच्छा ये रहे लॉर्ड लैंसडाउन के बारे में जानिए आप लोग। ये हैं आपके लॉर्ड लैंसडाउन, लॉर्ड लैंसडाउन साहब जो हैं आपके, ये रहे लॉर्ड लैंसडाउन साहब, ठीक है? अगला जो है हम लोग कर्जन के बारे में जानेंगे। लॉर्ड कर्जन बहुत इंपॉर्टेंट है, अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ पाँच। कब है इनका टाइम पीरियड जो है अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ पाँच का माना जाता है, ठीक है? ये रहे आपके कर्जन साहब, देखिए आप लोग। तो इनके टाइम क्या होता है, 1902 में पुलिस आयोग की नियुक्ति पहली बार उन्नीस सौ दो में जो है पुलिस आयोग की नियुक्ति होती है। विश्वविद्यालय आयोग बनता है 1902 में, फिर भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम आता है 1904 में। तो चलिए देखते हैं कर्जन साहब को। तो कर्जन ये रहे आपके लॉर्ड कर्जन, और इनके जो टाइम काल है जो है टाइम इनका अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ भारत, उन्नीस सौ पाँच में भारत में ये रहते हैं, ठीक है। कब से कब तक? निन्यानवे से उन्नीस सौ पाँच। इनके टाइम की कुछ इंपॉर्टेंट घटनाएँ जो है हम लोग देख लेते हैं। तो पहला जो है इनके टाइम में पुलिस आयोग बनता है, दूसरा भारतीय विश्वविद्यालय आयोग की नियुक्ति होती है और विश्वविद्यालय अधिनियम पारित होता है, ठीक है। सबसे कंट्रोवर्शियल इनका जो टाइम रहा है बंगाल विभाजन 1905, जिसके बारे में डिटेल से हम लोग जानेंगे। तो अक्टूबर 1905 में जो है बंगाल विभाजन होता है। कब? ल, किसके किसके टाइम टाइम जो किसके काल में है ये? लॉर्ड कर्जन के काल में बंगाल विभाजन 1905 में आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट जो है हम लोग मिंटो जो है सेकंड को हम लोग देखेंगे। ये रहे आपके मिंटो द्वितीय या सेकंड। इनके काल में क्या क्या होता है? तो कर्जन में जब बंगाल विभाजन होता है तो मिंटो द्वितीय आते हैं कब? 1905 से 1910 तक। और इनके जब बंगाल विभाजन के परिप्रेक्ष्य में स्वदेशी आंदोलन मूवमेंट या स्वदेशी मूवमेंट जो है स्टार्ट हो जाता है कब? 1905 से 1911 तक चलता है, ठीक है। फिर सूरत में कांग्रेस का जो है अधिवेशन होता है और 1907 के अधिवेशन में जो है कांग्रेस नरम दल और गरम दल दो गुटों में बट जाता है, ठीक है। तो किसके काल में? मिंटो द्वितीय के काल में सूरत विभाजन कब होता है? कि 1907 में होता है। यहाँ पे क्या होता है? कांग्रेस दो गुटों में बट जाता है, नरम दल और गरम दल में, ठीक है। किसके काल में? तो मिंटो द्वितीय के काल में, सेकंड के काल में। और इन्हीं के टाइम में 1906 में जो है मुस्लिम लीग की स्थापना होती है। और 1909 का जो है आप देखेंगे कि मार्ले मिंटो सुधार, फेमस सुधार जो है ये आपको देखने को मिलेगा। जब आप इंडियन पॉलिटी पढ़िएगा तो कुछ सेगमेंट जो है यहीं से मोस्टली भारतीय संविधान को छोड़ दीजिए चैप्टर को, तो मोस्टली स्टार्टिंग 1909 से फेमस जो है यहीं से स्टार्टिंग माना जाता है। तो ठीक है, मार्ले मिंटो सुधार आपको पॉलिटी वाले टीचर ने बता रखा है, तो आप लोग वहाँ से अच्छे से देख लीजिएगा। पॉलिटी के यूट्यूब पे हमारे पॉलिटी टीचर करा रहे हैं, उसमें मार्ले मिंटो सुधार बता रखे हैं उन्होंने, तो आप लोग इस चीज़ को अच्छे से जाकर वहाँ से पढ़ लीजिए।
नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे हार्डिंग द्वितीय। कब? 1910 से 1916। हार्डिंग द्वितीय के बारे में जानेंगे हम लोग कब? 1910 से 16। क्या क्या हुआ था इनके समय में? तो बंगाल विभाजन जो 1905 में स्टार्ट होता है वो जो है 1911 में यहाँ रद्द होता है और कलकत्ता से जो है राजधानी दिल्ली बदला जाता है। कब? 1911 में। ठीक है, 1911 में जो है राजधानी परिवर्तन होता है और कलकत्ता से हटा करके राजधानी दिल्ली शिफ्ट किया जाता है। तो पूछेगा आपसे क्वेश्चन, और पूछ भी रखा है क्वेश्चन कि स्थान जो राज जो राजधानी है वो परिवर्तन किसके काल में हुआ था, किसके समय में हुआ था? तो लॉर्ड हार्डिंग सेकेंड। और कब हुआ था? तो 1911 में। ठीक है, क्यों हुआ था? जब आप देखिएगा 1905 का जब बंगाल विभाजन होता है तो बंगाल में बहुत तबाही होता है, वहाँ पे बहुत तबाही किया जाता है। तब जब अंग्रेज़ों को ये इस, महसूस हुआ कि जो हमारा राजधानी है वो कलकत्ता ना होकर के दिल्ली बनाना चाहिए, और उसी क्रम में आप देखिएगा कि जब बंगाल विभाजन 1911 में रद्द होता है तो ये जो कैपिटल है, जो राजधानी है, बंगाल से हटा करके दिल्ली में शिफ्ट किया जाता है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे हिंदू महासभा की स्थापना जो है 1915 में हार्डिंग द्वितीय के काल में ही होता है। तो ये रहे आपके हार्डिंग द्वितीय। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग देखेंगे, नेक्स्ट जो है हमारा चेम्सफोर्ड। कौन? लॉर्ड चेम्सफोर्ड। कब है इनका टाइमलाइन? 1916 से जो है 1921 तक का है। ठीक है, कब है? 1916 से 21। ठीक है, इनके टाइम में जो है लखनऊ की संधि हुई थी 1916 में। इनके टाइम में जो गांधी जी चंपारण आते हैं, चंपारण सत्याग्रह होता है, अगस्त घोषणा होती है 1907 में और भारत सरकार अधिनियम 1919 पारित होता है। उसके बाद रॉलेट एक्ट होता है, फिर जालियांवाला बाग हत्याकांड 1919 में, असहयोग और खिलाफत आंदोलन की शुरुआत। तो लॉर्ड हार्डिंग के काल में जो है बहुत सारी चीज़ें, सॉरी लॉर्ड चेम्सफोर्ड के जो काल में है बहुत सारी चीज़ें एक साथ काम करती है। पहला लखनऊ संधि, आप फिर देखिएगा चंपारण के सत्याग्रह 1917 में गांधी जी का बिहार में दौरा होता है। ठीक है, मंटेंग्यू चेम्स मंटेंग्यू जो है अगस्त घोषणा, जिसे मंटेंग्यू चेम्सफोर्ड घोषणा के नाम से भी जानते हैं, 1917 में होता है। उन्नीस उन्नीस में जो है रॉलेट एक्ट आता है। फिर 1919 में जो है भारत सरकार अधिनियम पारित होता है। फिर एक और क्वेश्चन यहाँ से पूछता है, बार बार पूछता है कि रॉलेट एक्ट जो 1919 में आया वो किसके टाइम काल में आया। फिर एक क्वेश्चन जालियांवाला बाग हत्याकांड से भी बार बार पूछा है, तो जालियांवाला बाग हत्याकांड 1919 और असहयोग और खिलाफत आंदोलन भी इन्हीं के टाइम में शुरू होता है।
तो नेक्स्ट हम लोग देखेंगे लॉर्ड रीडिंग के बारे में जानेंगे। कब रहा इनका कार्यकाल? 1921 से 26 तक है, ठीक है। इनका काम टाइमलाइन जो है 1921 से 26 है। ये रहे आपके लॉर्ड रीडिंग साहब, देख लीजिए इनको। और इनके टाइम का जो है प्रसिद्ध घटना जो है चौरा चौरी कांड हुआ था, ठीक है। चौरा चौरी कांड कब हुआ था? उन्नीस सौ बाईस में, और किसके टाइम में? लॉर्ड रीडिंग के टाइम में। असहयोग आंदोलन जो है इन्हीं के टाइम में वापस लिया जाता है 1922 में। स्वराज पार्टी की स्थापना होती है 1922 में, और काकोरी जो ट्रेन डकैती कांड है 25 में 1900 इन्हीं के टाइम में होता है, ठीक है। तो इनके टाइम का फेमस का काम जो है चौरा चौरी कांड, ट्रेन डकैती, काकोरी ट्रेन डकैती, स्वराज पार्टी की स्थापना और असहयोग आंदोलन को वापस लिया जाता है, ठीक है। आगे हम लोग जानेंगे इरविन के बारे में। लॉर्ड इरविन, यह है लॉर्ड इरविन, और टाइमलाइन इनका रहा है 1926 से 1931। कब? 1926 से 1931। तो क्या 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 हुआ इनके समय में काम? तो इनके समय का सबसे जो है इम्पोर्टेंट काम है, पहले सबसे पहले 1927 में साइमन कमीशन का भारत में आगमन होता है। क्या होता है? पूछता है कि साइमन कमीशन भारत कब आया? 1927 में। किसके टाइमलाइन में? तो लॉर्ड इरविन के टाइमलाइन में। स, फिर इनके टाइम में भारतीय राज हरकोट बटलर भारतीय राज आयोग 1927 में आता है। फिर इन्हीं के टाइम में नेहरू रिपोर्ट 1928 आता है। दीपावली घोषणा होती है उन्नीस सौ उनतीस की, और कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन जिसमें फर्स्ट बार पूर्ण स्वराज का संकल्प लिया जाता है लॉर्ड इरविन के काल में ही होता है। कब होता है? उनतीस में, उन्नीस सौ उनतीस में। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है कि पूर्ण स्वराज का संकल्प कांग्रेस का कौन सा अधिवेशन में लिया गया है? तो लाहौर अधिवेशन, और किसके टाइमलाइन में? तो लॉर्ड इरविन के टाइमलाइन में। फिर आप देखिएगा कि दांडी मार्च और सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है गांधी जी का लॉर्ड इरविन के काल में ही स्टार्ट हुआ था। फिर आप देखिएगा गोलमेज जो फर्स्ट टेबल कॉन्फ्रेंस होता है 1930 में, इन्हीं इरविन के टाइम में ही होता है। और फिर देखिएगा आपके गांधी और इरविन पैक्ट होता है 1931 में, ठीक है। तो इन सब फैक्ट को आप लोग ध्यान में रखिएगा। पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कराया जाएगा नोटबुक आईएएस पे, तो वहाँ से आप लोग पीडीएफ देख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे लॉर्ड विलिंगटन, कब है टाइमलाइन इनका? 1931 से उन्नीस सौ 1936। कब है? 1931 से 1936। ये रहे आपके लॉर्ड विलिंगटन। इनके टाइम का जो है फेमस, मतलब इनके समय में जो है फेमस हुआ आ, काम था सेकेंड और थर्ड टेबल कॉन्फ्रेंस, यानी द्वितीय और तृतीय गोलमेज सम्मेलन होता है। इनके टाइम पे जो है पूना पैक्ट 1932 में होता है। भारत सरकार अधिनियम 1935 लागू होता है। फिर आगे हम लोग देखेंगे 1936 से जो है 1944, ये हैं लॉन लॉर्ड लिनलिथगो साहब। कौन है? लॉर्ड लिनलिथगो। क्या हुआ था 36 से 44 के बीच, क्या क्या घटनाएं हुई थी इनके कार्यकाल में? तो सेकेंड वर्ल्ड वार हुआ था उन्नीस सौ उनचालीस में, जिस तहत आप देखिएगा कि कांग्रेस के जो मंत्री लोग हैं इस्तीफा दे देते हैं, कुछ मंत्री इस्तीफा दे देते हैं। फिर उसी टाइम आप देखिएगा त्रिपुरी संकट और फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना उन्नीस सौ उनचालीस में होती है लिनलिथगो के टाइम में। मुस्लिम लीग का जो है लाहौर अधिवेशन जो है, लाहौर संकल्प, मुसलमानों के लिए एक अलग राज्य बनाने की मांग उठती है 1940 में। तो लॉर्ड लिनलिथगो के का टाइमलाइन में ही अपना सौतेला भाई बहन जो है पाकिस्तान बनने की नींव या नामकरण की नींव पड़ना स्टार्ट हो जाती है। ठीक है, तो अगस्त प्रस्ताव भी 1940 में इसी टाइम पे आता है और भारतीय राष्ट्रीय सेना का गठन 1941 में लिनलिथगो के कार्यकाल में ही संपन्न होता है। फिर आप देखिएगा क्रिप्स मिशन और भारत छोड़ो आंदोलन 1942 का लॉर्ड लिनलिथगो के कार्यकाल में ही होता है। तो क्वेश्चन आपसे पूछता है कि भारत छोड़ो आंदोलन 1942 किसके टाइम पे हुआ है, तो किसके टाइम पे? लॉर्ड लिनलिथगो। क्वेश्चन पूछ चुका है। फिर पूछा है आपसे एक uppcs में क्वेश्चन पूछा है कि क्रिप्स मिशन कब भारत आया, ठीक है, 1942 में। उस टाइम कौन थे? लॉर्ड लिनलिथगो। फिर सबसे पहले मुस्लिम लीग द्वारा किस कांग्रेस के कौन सा सेशन में जो है अलग राज्य की मांग की गई, यानी पाकिस्तान के बारे में मन में एक पाकिस्तान जन्म लेना स्टार्ट हो गया था, जिसके लाहौर अधिवेशन में जो है आप देखिएगा कि फर्स्ट टाइम संकल्पना आती है कि एक अलग स्टेट का मांग होता है और एक अलग स्टेट बनाने की जो है यहाँ पे चर्चा चलने लगती है। अगला जो है हम लोग देखेंगे 1944 से सैंतालीस लॉर्ड वेवेल। ये रहे आपके लॉर्ड वेवेल और इनके टाइम का जो है कुछ खास नहीं होता है, वेवेल योजना आती है और ये इनके बाद ही देश आज़ाद होता, हो जाता है। और सी राजगोपालाचारी, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी जो है उन्नीस आते हैं। वेवेल योजना और शिमला सम्मेलन इनके काल में होता है बयालीस में और कैबिनेट मिशन जो है 1946 में आता है। इन्हीं के काल में प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस जो है छियालीस, उन्नीस सौ छियालीस में मनाया जाता है और इन्हीं के द्वारा इन्हीं के शासन का, इन्हीं के काल काल में क्लीमेंट एटली द्वारा भारत में ब्रिटिश शासन की समाप्ति की घोषणा उन्नीस सौ सैंतालीस होती है। ठीक है, वेवेल के काल में ही उन्नीस सौ सैंतालीस जो है क्लीमेंट एटली द्वारा भारत में ब्रिटिश सत्ता की समाप्ति, बोरिया बिस्तर लपेटो और अपने घर जाओ की घोषणा जो है ये आपको देखने को मिलती है। ठीक है, तो भारत आज़ाद हो गया है अब अब आज़ाद भारत में बनेंगे आपके चक्रवर्ती राज गोपालाचारी। ठीक है, तो लॉर्ड माउंटबेटन के काल में फिर देखेंगे आप सैंतालीस अड़तालीस में ये कुछ दिन के लिए माउंट बेटन आते हैं। बेटन योजना आप देखेंगे उसमें कुछ नहीं, रेड क्लिफ आयोग होता है जिसमें आप देखिएगा कि रेड क्लिफ आयोग के द्वारा भारत और पाकिस्तान के बीच बंटवा, भारत और पाकिस्तान दो देश बनते हैं और उनके बीच जो है लाइन खिंच जाती है। इनका थर्ड जून का थर्ड प्लान आता है और भारत को स्वतंत्रता जो है 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को मिलती है। उस टाइम कौन थे? माउंट बेटन। कौन थे? माउंट बेटन। और अगला जो है हमारे पहले भारतीय बने हैं चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, भारत के अंतिम गवर्नर जनरल और प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल। तो क्वेश्चन पूछा है प्रीवियस ईयर में कि भारत के अंतिम गवर्नर जनरल तो कौन थे? चक्रवर्ती राजगोपालाचारी और प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। और वर्ष 1950 में आप देखेंगे कि गवर्नर जनरल का जो पद है वो 1950 में संविधान लागू होते ही ये पद को ख़त्म कर दिया जाता है। तो ठीक है, हम लोग जान गए सारा वायसराय, गवर्नर जनरल, भारत का गवर्नर जनरल, सबके बारे में जाने, इंपॉर्टेंट तथ्य को देखें हम लोग। पीडीएफ आपको प्रोवाइड हमारे टेलीग्राम चैनल पे कर दिया जाएगा, उसको अच्छे से रीड रीड कीजिए लोग, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को लगाइए। और हमारा जो नोटबुक आईएएस है वो यूपीएससी, यूपीपीएससी, सारे स्टेट पीएससी और वन डे एग्जाम सचिवालय वगैरह के एग्जाम के लिए टेस्ट सीरीज कंडक्ट कराता रहता है। तो आप लोग हमारे संस्थान से जुड़िए और बहुत ही मिनिमम फी के द्वारा हम लोग टेस्ट सीरीज कंडक्ट कराते हैं। तो आप लोग टेस्ट सीरीज में जुड़िए और अपनी तैयारी को और ही बेहतर बनाइए और सफल होइए। ठीक है, आज की क्लासेस में हम लोग यहीं पे, आज की क्लास जो है यहीं पे समाप्त करते हैं। थैंक यू, जय जय, बाय।